दोस्तों, आज मैं spider-man लवर्स के लिए Spiderman into the spider verse movie का एक्सप्लेनेशन लेकर आया हूँ और ये एक्सप्लेनेशन आपको बहुत पसंद आएगा क्योंकि इसमें सभी spider-man आपको एक ही मूवी में नजर आएंगे। मूवी की स्टार्टिंग माइल्स नाम के एक लड़के से होती है जिसे स्प्रे पेंटिंग का बहुत शौक होता है, इसलिए वो ग्रेफिटी बना रहा होता है और आज उसे वीकेंड खत्म होने पर फिर से स्कूल जाना था क्योंकि माइल्स अपने स्कूल में ही रहा करता था जो कि वीकेंड्स में अपने घर आया करता था। माइल्स spider-man का काफी बड़ा फैन था, लेकिन इसके फादर spider-man को पसंद नहीं करते थे। माइल्स की लाइफ सिर्फ और सिर्फ बुक्स में ही निकल रही थी। वह अपने फादर से तो ज्यादा अटैच नहीं था, लेकिन अपने अंकल एरन से बहुत ज्यादा अटैच था। इसी कारण फ्री टाइम होने पर वह अपने अंकल एरन के पास जाया करता था। वो देखते हैं कि माइल्स ने बहुत अच्छी ग्रेफिटी डिजाइन की है तो वो उसे एक सबवे पर लेकर जाते हैं। माइल्स को स्प्रे पेंटिंग का काफी ज्यादा शौक था, इसलिए उसे बड़ी सी वॉल मिलने पर वह अपनी स्प्रे पेंटिंग का कमाल दिखाने लगता है। जब वह अपनी एक ग्रेफिटी खत्म करता है तो एरन उसकी तारीफ करते हैं। वह बोलते हैं कि तुम एक टैलेंटेड लड़के हो। फिर एरन को कॉल आता है और वो माइल्स को वहां से चलने को कहता है। माइल्स वहां से जाने लगता है, लेकिन तभी एक रेडियो एक्टिव स्पाइडर माइल्स को बाइट कर लेता है। रेडियो स्पाइडर के माइल्स को बाइट करते ही उसके अंदर चेंजेस होने शुरू हो जाते हैं। उसके सेल्स डबल होने लग जाते हैं। माइल्स उस स्पाइडर को मारकर वहां से निकल जाता है। वो अपने रूम में आकर सो जाता है। वो सुबह उठकर देखता है कि उसकी हाइट बढ़ गई है और वो जब स्कूल जाता है तो उसका हाथ एक लड़की के बाल से चिपक जाता है, जिससे उसके बालों को काटना पड़ता है। और अब वो ज्यादा ही ओवर थिंकिंग करने लग गया था और सबसे मेन चीज कि वो जिस भी चीज को छू रहा था उससे वह चीज चिपकने लग गई थी। स्कूल से भागते हुए वह दीवारों पर सीधा चलने लग गया था। वह अगर कॉमिक बुक भी पढ़ रहा था तो वह भी उसके हाथों पर चिपकने लग रही थी। वो कॉमिक बुक में देखता है कि ये जो सब उसके साथ हो रहा है वो spider-man के साथ भी हुआ था, यानी कि वो भी एक spider-man है और अब दो दो spider-man हो चुके हैं। लेकिन माइल्स को अभी भी विश्वास नहीं हो रहा था, इसीलिए वह अपने अंकल एरन से कांटेक्ट करने की कोशिश करता है। वह सोचता है कि शायद मुझे एक बार इस spider-man को जाकर देखना चाहिए, हो सकता है कि यह सब मेरी गलतफहमी हो। जब वो वापस से सबवे में जाता है और स्पाइडर को देखता है तो वह सच में एक रेडियो एक्टिव स्पाइडर थी जिसमें से इलेक्ट्रिसिटी स्प्रेड हो रही थी। और तभी वहां पर माइल्स अपनी आंखों के सामने देखता है कि spider-man ग्रीन गोब्लिन से फाइट कर रहा है। माइल्स ये सारी चीजें छुपके से देख रहा होता है, लेकिन तभी वो नीचे गिर जाता है। तभी spider-man आकर उसे बचा लेता है। लेकिन जब माइल्स और spider-man यानी कि पीटर पार्कर की वाइफ जब मैच करती है तो पीटर पार्कर समझ जाता है कि माइल्स भी spider-man है और वो माइल्स को कहता है कि मुझे लगता था कि आज तक सिर्फ मैं ही spider-man हूँ, और उसे बताता है कि यह मशीन एक कोलाइडर है जिसे मुझे खत्म करना है। और तब इसके बाद में spider-man वापस से कोलाइडर पर पहुंचता है और वो उस कोलाइडर को तबाह करने के लिए उसमें एक चिप लगाने लगता है, लेकिन तभी वहां पर प्रोवलर आ जाता है।
और दोनों में फाइट होने लगती है। फिर ग्रीन गोब्लिन spider-man को पकड़ लेता है। यह सारी चीजें किंग पिन कंट्रोल रूम में खड़ा देख रहा था और वो सुपर कोलाइडर को भी एक्टिवेट कर देता है। सुपर कोलाइडर वो होता है जो कि डायमेंशन को बताता है, यानी कि कुछ दूसरे डायमेंशन में से आप इंसानों को वापस ला सकते हैं या फिर इंसानों को वापस से किसी दूसरे डायमेंशन में भेज सकते हैं। लेकिन ये इतना ज़्यादा पावरफुल होता है कि इससे निकलती हुई रेंज पूरे अर्थ को भी डिस्ट्रॉय कर सकती है। कोलाइडर स्टार्ट होने के बाद वो मॉन्स्टर स्पाइडर को कोलाइडर के बीच में लेकर आ जाता है, जिसके कारण एक बड़ा सा ब्लास्ट होता है और spider-man बहुत ही बुरी तरीके से घायल हो जाता है। माइल्स जब spider-man के पास आता है तो वो अपने पास रखी पेन ड्राइव माइल्स को दे देता है और बोलता है कि तुम मुझसे प्रॉमिस करो कि तुम इस कोलाइडर को तबाह करोगे, क्योंकि अगर यह वापस से एक्टिव हुआ तो हमारा अर्थ नहीं बच पाएगा। माइल्स spider-man से वादा करता है और spider-man उसे वहां से जाने को कहता है। वो वहां से जाने लगता है कि तभी किंग पिन spider-man के पास आता है। किंग पिन जब देखता है कि spider-man अभी भी जिंदा है तो वह उसे हमेशा हमेशा के लिए मार देता है। ये देख माइल्स डर जाता है कि तभी उसे प्रोवलर देख लेता है और वह उसके पीछे बहुत दूर तक भागता है। माइल्स अपनी जान बचाकर अपने घर में पहुंच जाता है, जहां उसके पेरेंट्स माइल्स को देखने पर कहते हैं कि तुम यहां पर कैसे आए। तो माइल्स कहता है कि क्या मैं आज रात यहीं रुक सकता हूं। अब हर जगह न्यूज चैनल पर यह इन्फॉर्मेशन आ चुकी थी कि हमें बचाने वाला spider-man अब इस दुनिया में नहीं रहा। तब माइल्स खुद भी spider-man का एक ड्रेस खरीदता है और उसके बाद में उस कॉन्फ्रेंस में जाता है जहां पर पीटर पार्कर की वाइफ अपने हस्बैंड को ट्रिब्यूट दे रही थी। सभी लोग पीटर पार्कर को याद कर रहे थे और सभी लोगों ने spider-man का ड्रेस पहन रखा था। माइल्स को लगता है कि अब spider-man की जगह उसे लेनी पड़ेगी, इसी कारण वह वो सारी चीजें ट्राई करता है जो कि spider-man किया करता था और वो बिल्डिंग से जंप लगाने की सोचता है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता और नीचे गिर जाता है, जिससे spider-man का दिया हुआ पेन ड्राइव टूट जाता है। जिसके बाद वो पीटर पार्कर यानी कि spider-man की कब्र पर जाता है ताकि वो पीटर पार्कर से माफी मांग सके, लेकिन तभी कोई पीछे से आता है। माइल्स डर की वजह से उस पर अटैक कर देता है और वो बेहोश हो जाता है। माइल्स देखता है कि उसने spider-man का ड्रेस पहना था, यानी कि वह भी spider-man है, लेकिन इस डायमेंशन का spider-man तो मर चुका है। तो दिखाया जाता है कि उसका नाम पीटर बी पार्कर है और जब वो डायमेंशन ओपन हुआ था तब वो इस डायमेंशन में आ गया। और जब पीटर पार्कर कोलाइडर को बंद करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जब वो कोलाइडर एक्टिवेट हुआ था तो उसी कोलाइडर के अंदर से दूसरे spider-man भी बाहर आने लग गए थे। यह spider-man जिस यूनिवर्स में से आया था उसमें पीटर बी पार्कर अकेला spider-man था, जो कि करीबन 40 की एज का था। एक ऐसा spider-man जो कि मोटा और आलसी हो चुका था, कोलाइडर एक्टिवेट होने के कारण वह इस प्रेजेंट डायमेंशन में पहुंच चुका था, यानी कि माइल्स वाले डायमेंशन में माइल्स उसे रेस्क्यू करता है क्योंकि वो बेहोश हो चुका था और वहां से भागता है कि दोनों एक मेट्रो के ऊपर स्टक हो जाते हैं। इसी कारण सारी ट्रैफिक में से टकराते हुए एक ऐसी जगह पर पहुंच जाते हैं जहां पर पीटर बी पार्कर खुद को फ्री कर लेता है। माइल्स और न्यू spider-man जब आपस में मिलते हैं तो इन्हें पता चलता है कि spider-man एक नहीं बल्कि और ज्यादा भी हो सकते हैं। माइल्स वहां पर बताता है कि जब वह अपनी पावर ट्राई कर रहा था तो उसी के बीच में पेन ड्राइव टूट चुका था और अब वो कोलाइडर को बंद नहीं कर पाएगा। और अब इन दोनों के बीच में यही डील होती है कि कोलाइडर को बंद किया जाए जिससे कि बाकी लोग अपने डायमेंशन में पहुंच सके। इस पेन ड्राइव को बनाने के लिए इन्हें फिर से किंगपिन के ऑफिस में जाना पड़ेगा। वो दोनों ऑफिस के पास पहुंच जाते हैं, लेकिन माइल्स को अभी भी spider-man की पावर कंट्रोल करना नहीं आता है, तो पीटर बी पार्कर उसे बाहर ही रुकने का कहता है। अब यहाँ पर पीटर बी पार्कर अंदर पहुंच जाता है जबकि माइल्स वहाँ बाहर ही खड़ा था। माइल्स को लगता है कि मैं फिर से इस डायमेंशन के अंदर आए हुए spider-man को मरता हुआ नहीं देखना चाहता, इसी कारण वो spider-man की हेल्प के लिए पहुंच जाता है। अब वहां पर हमें एक नया कैरेक्टर दिखाया जाता है, ओलिविया ऑक्टोविया। वहां पर spider-man को पता चलता है कि माइल्स को जिस रेडियो एक्टिव स्पाइडर ने काटा था, इसी कारण माइल्स में हम लोगों से ज्यादा पावर है, यानी कि उसके पास में इनविजिबल होने की पावर है। जब वहां पर ओलिविया पहुंचती है तो माइल्स इनविजिबल हो जाता है और कंप्यूटर को हैक करने की कोशिश करता है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता। इसी वजह से वह पूरा का पूरा सीपीयू उठाकर वहां से जाने लगता है। जब ओलिविया पीटर बी पार्कर को देखती है तो वह सोचती है कि इस डायमेंशन का spider-man तो मर चुका है और उसे कुछ समझ नहीं आता, तो वो पीटर बी पार्कर का जबरदस्ती हेल्थ चेकअप करने लगती है। तो उसे पता चलता है कि इसके सेल्स तो सड़ते जा रहे हैं। फिर उसे समझ में आता है कि जब कोलाइडर एक्टिवेट हुआ था, इसी कारण दूसरी डायमेंशन का spider-man इस डायमेंशन में आ चुका है और इसी वजह से उसके सेल्स बहुत ही जल्दी खत्म होते जा रहे हैं, यानी कि इस डायमेंशन में यह spider-man ज्यादा टाइम तक नहीं रह सकता, वरना इसकी मौत भी हो सकती है। और फिर वो अपने असली रूप में आती है, यानी कि ऑक्टोपस वाले रूप में, और पीटर बी पार्कर पर हमला करने लगती है, लेकिन माइल्स सीपीयू लेकर वहां से भागने लगता है, लेकिन ऑक्टेविया उसे नहीं देख पाती क्योंकि वो इनविजिबल था। माइल्स और spider-man सीपीयू को लेकर बाहर तक पहुंच भी जाते हैं, लेकिन वहां पर ओलिविया भी पहुंच जाती है। और तब हम यहाँ पर देखते हैं थर्ड spider-man यानी कि एक वुमन spider-man, ये थी ग्वेन। हालांकि इस डायमेंशन के अंदर ये माइल्स की क्लासमेट है, लेकिन ये जिस डायमेंशन से आई थी वहां पर यह एक फीमेल spider-man थी जिसका पार्टनर spider-man था। ग्वेन खुद की स्टोरी बताती है। और अब हम यहाँ पर किंगपिन का भी पास्ट देखते हैं। एक दिन किंगपिन spider-man को मारने ही वाला था।
लेकिन तभी उसकी फैमिली मेंबर यानी कि वाइफ और उसका बेटा किंगपिन को देख लेता है और वो उससे डरने लग जाते हैं और वह उस जगह को छोड़कर जाने लगते हैं। इसी बीच उन दोनों का एक्सीडेंट हो जाता है और किंगपिन की फैमिली हमेशा के लिए खत्म हो जाती है। इसी कारण उसने सुपर कोलाइडर को बनाया था ताकि वह अपनी फैमिली को वापस ला सके। अब वुमेन spider-man माइल्स और पीटर बी पार्कर इस डायमेंशन के पीटर पार्कर के घर पर जाते हैं, जहां उन्हें पीटर पार्कर की आंट मिलती है। वो पीटर बी पार्कर को देखकर समझ जाती है कि यह मेरा पीटर पार्कर नहीं है और इसी के साथ में वो इन लोगों को कहती है कि तुम लोगों ने आने में तो काफी देर लगा दी। आंटी इन तीनों को वहां ले जाती है जहां पर spider-man का सीक्रेट रूम था। यहाँ पर वह अलग अलग डायमेंशन से आए तीन और spider-man से मिलते हैं। पहला spider-man जो कि spider-man नोयर वर्जन था, दूसरा पेनी पार्कर जो कि एक जापानीज वर्जन थी और तीसरा स्पाइडर हम जो कि एक पिग था। इन सभी को रेडियो एक्टिव स्पाइडर ने बाइट किया था। तभी पीटर बी पार्कर कहता है कि हमें अपने अपने डायमेंशन में जाने के लिए किसी एक को यहाँ रुकना होगा ताकि कोलाइडर को तबाह किया जा सके। लेकिन माइल्स कहता है कि जो भी यहाँ रुकेगा उसकी भी जान चली जाएगी, इसीलिए तुम सभी लोग अपनी डायमेंशन में चले जाना और उस कोलाइडर को डीएक्टिवेट मैं करूंगा। तो सभी उसे कहते हैं कि तुम अभी इतने प्रिपेयर नहीं हो कि तुम वहां पर जाकर किंगपिन के लोगों से लड़ पाओगे। ये बात सुनकर माइल्स काफी ज्यादा हर्ट हो जाता है। वो अब अपने पेरेंट्स से भी बात नहीं कर सकता था क्योंकि वो काफी टाइम से गायब था। इसी कारण वो फिर से अपने अंकल एरन के लिए निकलता है और जब वह अपने अंकल एरन के घर पर पहुंचता है तो उसे वहां पर किसी की आहट होती है और वो छिप जाता है। वहां पर वह प्रोवलर को देखता है। प्रोवलर जब अपना मास्क उतारता है तो वह और कोई नहीं बल्कि माइल्स के अंकल एरन थे। ये चीज देखते ही माइल्स को शौक लगता है कि अंकल एरन प्रोवलर कैसे हो सकते हैं और फिर उसके बाद वो वहां से भागने लगता है, लेकिन प्रोवलर उसे देख लेता है, लेकिन वो नहीं जानता कि वो माइल्स है। उसे बस इतना ही पता था कि spider-man की कॉस्ट्यूम में एक लड़का उसके घर में घुस आया है और वो उसे पकड़ने लगता है। माइल्स पीटर पार्कर की आंट के घर पर आ जाता है जहां सारे spider-man भी थे। वह बताता है कि मेरे अंकल एरन ही प्रोवलर है और इसी के बाद में जब दरवाजा खुलता है तो वहां पर किंगपिन की पूरी टीम थी, यानी कि ग्रीन गोब्लिन, प्रोवलर, स्कॉर्पियन सब लोग वहां आ जाते हैं और वह सभी लोग इस डायमेंशन में आए हुए spider-man पर अटैक करने लगते हैं। इन लोगों के बीच में अच्छी खासी फाइट होने लगती है। माइल्स के पीछे प्रोवलर पड़ जाता है और प्रोवलर उसे पकड़ लेता है और उस spider-man को मारने ही वाला था कि तभी माइल्स अपना मास्क उतारता है तो प्रोवलर ये देखकर शौक हो जाता है कि वो माइल्स है और अब एरन माइल्स को नहीं मार सकता था क्योंकि वो उसके बहुत करीब था। किंगपिन ये सब देख रहा था।
और वो एरन को उसे मारने को कहता है। लेकिन जब एरन माइल्स को नहीं मारता तो इसी कारण किंग पिन एरन को शूट कर देता है, जिससे वो मर जाता है। किंग पिन माइल्स को भी मारने ही लगता है, लेकिन पीटर बी पार्कर वहां आके उसे बचा लेता है और माइल्स एरन को लेकर भाग जाता है। लेकिन गोली लगने की वजह से एरन की मौत हो जाती है और तभी वहां पर माइल्स के फादर भी पहुंच जाते हैं। माइल्स के फादर एक पुलिस वाले थे। माइल्स के फादर ने भी अभी तक माइल्स का फेस नहीं देखा था, इसी कारण वह उसे हैंड अप करने को कहते हैं, लेकिन माइल्स इनविजिबल होकर वहां से चला जाता है। माइल्स के फादर को पता चलता है कि एरन की डेथ हो चुकी है और शायद इसका कारण spider man ही हो। माइल्स अपने घर पर आ चुका था, जहां पर बाकी के spider man भी थे। सब उसे समझाने की कोशिश करते हैं कि तुम हमारे साथ नहीं जा सकते हो और पीटर बी पार्कर ही इस डायमेंशन में रुककर कोलाइडर को बंद करेगा और बाकी सारे लोग अपनी डायमेंशन में चले जाएंगे। वह माइल्स को पूरी तरीके से बांध देते हैं और पेन ड्राइव लेकर निकल जाते हैं। माइल्स शाम होने तक यही सोच रहा था कि मैं यहाँ पर बैठकर क्या कर रहा हूँ और वहाँ पर माइल्स के फादर भी माइल्स से मिलने आते हैं, क्योंकि सिटी में हो रहे इतने सारे अटैक से माइल्स के फादर को माइल्स की टेंशन थी। वो माइल्स से कहते हैं कि तुम्हें जो करना है तुम वो करो, बस मुझसे दूर मत जाना, ये मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। और फिर वो वहां से चले जाते हैं। फिर माइल्स बहुत देर तक सोचता है कि मैं क्या हूँ और क्या कर रहा हूँ। और फिर जब माइल्स अपनी सारी पावर को कॉन्सेंट्रेट करता है और अपनी bio electric venom blast power की मदद से खुद को फ्री कर लेता है, फिर पीटर पार्कर की आंट के घर पर पहुंचता है और spider man का सूट पहनता है और उसे खुद से कस्टमाइज करता है। और अब इतनी सारी इंसिडेंट होने के बाद में अब माइल्स ने भी spider man की पावर को कंट्रोल करना सीख लिया था। और दूसरी तरफ बाकी spider man किंगपिन की बिल्डिंग में पहुंचते हैं, जहां कोलाइडर था। यह सभी लोग देखते हैं कि किंगपिन ने अपनी बिल्डिंग के अंदर पीटर पार्कर को ट्रिब्यूट देने के लिए एक बहुत बड़ी पार्टी ऑर्गेनाइज की है, ताकि कोई किंगपिन पर शक ना करे। जहां पर सभी वेटर ने spider man का ड्रेसअप कर रखा था, इसी कारण इन लोगों को अंदर जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। यह सभी लोग वहां पहुंच जाते हैं जहां पर सुपर कोलाइडर था, लेकिन जब तक ये लोग उस कोलाइडर को ब्लास्ट करने लगते हैं तब तक वापस से वहां पर ओलिविया पहुंच चुकी थी और अब माइल्स भी वहां आ जाता है। सब ये देख के बहुत खुश होते हैं कि माइल्स अपनी पावर यूज कर पा रहा है। अब इन सभी लोगों में फाइट होना स्टार्ट हो चुकी थी। यहाँ पर बाकी गैंग मेंबर भी थे, यानी कि ग्रीन गोब्लिन, कोपलेन, स्कॉर्पियन, जिनसे सभी spider-man जोरदार फाइट कर रहे थे। फिर माइल्स उस पेन ड्राइव को उसमें लगा देता है और अब बाकी spider-man को भेजने का टाइम हो चुका था। अब एक एक करके यह सारे spider-man अपनी अपनी डायमेंशन में जा रहे थे, यानी कि Spiderman Noir version, Peni Parker और स्पाइडर हम सभी अपनी डायमेंशन में जा चुके थे। वुमेन spider-man भी माइल्स को गुड बाय करके अपनी डायमेंशन में निकल जाती है, लेकिन पीटर बी पार्कर वहीं रुक जाता है। तो माइल्स उसे वहाँ से जाने को कहता है, क्योंकि अगर वो यहाँ पर रुका तो वो मर जाएगा। लेकिन पीटर बी पार्कर नहीं जाना चाहता था, क्योंकि वहाँ किंग पिंग भी आ चुका था। तो माइल्स उसे जबरदस्ती वहाँ से भेज देता है और अब किंग पिंग की फाइट माइल्स से होती है। माइल्स के साथ में वो डायमेंशन एक्टिवेट होने के कारण किंग पिंग की फैमिली भी किंग पिंग को दिखाई देने लगती है। जब किंग पिंग की फैमिली उसके सामने आती है, लेकिन उसकी फैमिली उसे नहीं देखना चाहती, तो किंग पिंग काफी ज्यादा गुस्से में आ जाता है और वह हर चीज उठाकर माइल्स पर फेंकने लगता है। माइल्स काफी ज्यादा इंजर्ड हो चुका था, लेकिन अभी भी उसने अपनी होप नहीं छोड़ी थी। माइल्स किंग पिंग की पावर के आगे तो टिक नहीं सकता था, लेकिन माइल्स के पास में जो इलेक्ट्रिक वेनम ब्लास्ट वाली पावर थी वो उसी का यूज करता है और किंग पिंग को वहीं पर ढेर कर देता है। और इसके बाद में फाइनली माइल्स उस सुपर कोलाइडर को बंद करने में कामयाब हो जाता है। यह सारी चीजें वहां सामने खड़े होकर माइल्स के फादर भी देख रहे थे, लेकिन माइल्स के चेहरे पर spider-man का मास्क था। और अब माइल्स के फादर को समझ में आता है कि spider-man इस जगह का सबसे बड़ा हीरो है और उसी ने हम सभी लोगों की जान बचाई है। यहाँ माइल्स अब सोचता है कि उसके फादर टेंशन में होंगे, इसी कारण उन्हें फोन लगाता है। यहाँ माइल्स फिर से एक बार मास्क पहन के अपने फादर को हग करता है, लेकिन उनको बताता नहीं है कि वो माइल्स है। और अब इस सिटी का न्यू spider-man माइल्स था और बाकी spider-man अपनी डायमेंशन में पहुंच चुके थे और यहीं पर मूवी एंड हो जाती है। और गाइस अगर आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक्स पर क्लिक करके वॉच कर सकते हैं। और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। Thanks for watching.